उफ, भगवान ना करे आपके साथ या आपके किसी अपने के साथ कुछ भी ऐसा हो, ये तो बहुत डराने वाला होता है। लेकिन जब तक मैं हूँ आपके साथ ऐसा कुछ भी नहीं होगा। आज आपको एक्सीडेंट से बचाने वाले, जी हाँ, पूरी जानकारी आपको दूंगी। आपको अनहोनी और एक्सीडेंट से बचाने वाला कार और बाइक का कलर, साथ ही लकी नंबर भी बताऊंगी। अगर जब आप गाड़ी खरीदने जा ही रहे हैं तो इसका खास ख्याल रखिएगा। आपको एक्सीडेंट रोकने वाले ग्यारह अचूक उपाय भी बताए जाएंगे। चोरी से बचाने वाली पार्किंग की दिशा के बारे में भी जानेंगे। आज सारी कुंवारी लड़कियां और कुंवारी लड़के मेरे जो महा उपाय हैं ध्यान से सुनिए, क्योंकि आपके बहुत काम आएंगे। तो फिर चलिए आपको बताते हैं आज का पहला महा उपाय क्या है। एक बात बताइए, क्या रिश्ते की बात बार बार टूट जाती है, शादी नहीं हो रही? फ्राइडे की रात को आठ छुआरे पानी में उबालकर पानी के साथ ही आप अपने सोने वाली जगह पर जहाँ पर आप सोते हैं वहाँ पर बेड साइड पर रखकर सो जाइए। इसके बाद सैटरडे को यानी कि अगले दिन सुबह उठकर नहाने के बाद नदी के जल में प्रवाहित कर दीजिए। ये नदी को पोल्यूट नहीं करेंगे, मछलियों का खाना बन जाएगा। इससे आपके शादी के आसार जल्दी बनने लगेंगे। अगर आप इस तरह के एक्सीडेंट से बचना चाहते हैं तो अपनी गाड़ी का नंबर चुनते समय बहुत सावधानी बरतनी चाहिए आपको। आपको अपने मूलांक के हिसाब से नंबर चुनना है और तो और आपको कार या बाइक का कलर भी, जो उसका कलर भी चूज़ करना है, अपने मूलांक के हिसाब से ही चुनना चाहिए। कैसे चुनना है और कौन सा चुनना है ये मैं बता देती हूँ। देखिए, मूलांक एक है अगर आपका तो आपका डेट ऑफ बर्थ होगा फर्स्ट, आपका डेट ऑफ बर्थ होगा टेंथ, नाइनटीन्थ या ट्वेंटी एट्थ ऑफ एनी मंथ। अब इन लोगों के लिए गोल्डन, कॉपर या रस्ट कलर जो है ये बेस्ट रहता है। अगर हम गाड़ी के नंबर की बात करें तो ध्यान से सुनिए, टू टोटल, हाँ चार डिजिट का टोटल, टोटल जो है या वो टू हो या वो फोर हो या वो सेवन हो या वो इलेवन हो, मतलब इलेवन को फिर दो पे मतलब इकट्ठा करके नहीं लाइएगा। अगर टोटल चार डिजिट का नंबर ऐड करके इलेवन आता है तो इलेवन आता है। ट्वेंटी, टेन, वन, नाइनटीन या ट्वेंटी एट, ये अगर कुल टोटल हो तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। मूलांक दो की अगर हम बात करें तो आपके लिए आपका डेट ऑफ बर्थ होना चाहिए सेकेंड, आपका डेट ऑफ बर्थ होना चाहिए इलेवेंथ, ट्वेंटियथ या ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ एनी मंथ। आपके लिए बेस्ट होगा ग्रीन, वाइट या क्रीम कलर। गाड़ी का नंबर जो टोटल है, अगर तो टोटल डबल डिजिट में ही आ जाता है तो बहुत अच्छा, नहीं आता तो सिंगल में करिएगा। टोटल होना चाहिए one, four, seven, ten, sixteen, nineteen, twenty five, twenty eight और थर्टी वन। अगर ऐसा हो तो आपके लिए बहुत शुभ होगा।
मूलांक तीन की बात करते हैं। मूलांक तीन के लिए आपका डेट ऑफ बर्थ होना चाहिए थर्ड, ट्वेल्थ, ट्वेंटी फर्स्ट या फिर थर्टीएथ ऑफ एनी मंथ। आपके लिए blue, pink, light purple colour लेना बहुत अच्छा रहेगा। अगर गाड़ी इस कलर की ना ले सकें तो सीट कवर तो कम से कम इस कलर के ले लें। गाड़ी का नंबर आपके लिए अच्छा रहेगा three, twelve, twenty one, thirty, six, nine, fifteen, twenty four and eighteen. तो आपकी गाड़ी की खुशी जो है ये दोगुनी हो जाएगी। अभी मैंने आपको सिर्फ तीन मूलांक तक ही जानकारी दी है, नौ तक के नंबर वालों की जानकारी देना बाकी है। इसी शो पर आगे बताऊंगी, लेकिन अभी कुछ और ज़रूरी बात। भगवान ना करे ऐसा किसी के साथ भी हो, लेकिन ऐसा हो जाता है। आपको इससे बचने के लिए कुछ उपाय करने चाहिए। वो क्या है, आइए जानते हैं। शनि के उपाय कीजिए। हनुमान चालीसा का पाठ करना है। शराब से दूर रहें। वैसे भी गाड़ी चलाते हुए कभी भी शराब ना पिएं, ये कानूनी तौर पे भी गलत है। आपके घर जो काम करते हैं उनसे अच्छा व्यवहार करें। राहु के उपाय कुछ उपाय बता रही हूँ, कीजिए। सरस्वती माँ की आराधना करें, गणेश जी की आराधना करें और तो और सामाजिक संबंध ठीक करें। मंगल के लिए कुछ उपाय हैं, वो भी कीजिए। मसूर की दाल का दान करें। गुस्से पर कंट्रोल करना है। महामृत्युंजय मंत्र का जाप करें। सभी ग्रहों की चाल ठीक करने के लिए उपाय कीजिए। मंगल का वाहन दुर्घटना यंत्र वाहन में लगाएं। हनुमान जी की तस्वीर गाड़ी में ज़रूर लगाएं। दुर्घटना नाशक मारुति यंत्र का उपयोग करें। एक ज़रूरी बात, जब भी ड्राइव करें रूल्स को फॉलो कीजिए, गाड़ी की रफ्तार पर कंट्रोल कीजिए। शराब पीकर गाड़ी कभी ना चलाएं, एक्सीडेंट वैसे भी नहीं होगा। मूलांक के हिसाब से आपको कार और बाइक का कौन सा कलर और कौन सा नंबर चूज़ करना चाहिए ये आपको बताती हूँ, ये जान लेते हैं ताकि कोई भी अनहोनी आपसे दूर रहे। मूलांक चार की अगर हम बात करें तो इनकी डेट ऑफ बर्थ होगी फोर्थ, थर्टीन्थ, ट्वेंटी सेकेंड या थर्टी फर्स्ट ऑफ एनी मंथ। इनके लिए शाइनी ब्लू, इलेक्ट्रिक ग्रे और इसी तरह के शेड्स इनके लिए अच्छे रहेंगे। गाड़ी का नंबर टोटल होना चाहिए twenty two, thirty one, one two seven, sixteen, nineteen, twenty, twenty five, twenty eight, twenty nine. तो इससे आपको और उपलब्धि है, यानी कि और ज़्यादा गेन्स होंगे। मूलांक पाँच की बात करें तो आपकी डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए फिफ्थ, फोर्टीन्थ या twenty third of any month. आपके लिए वाइट, क्रीम और ग्रे के सारे शेड्स अच्छे रहेंगे। ज़्यादा डार्क कलर्स आप अवॉइड करें। गाड़ी के नंबर में आपके पाँच, चौदह, तेईस, वन सेवन, ट्वेल्व और थर्टी फोर अगर है तो बहुत अच्छा रहेगा।
चलिए अब मूलांक छः की बात करते हैं। मूलांक छः के लिए आप, आपका डेट ऑफ बर्थ होना चाहिए सिक्स्थ, फिफ्टींथ या ट्वेंटी फोर्थ ऑफ एनी मंथ। आपके लिए रेड, ब्लू, पिंक या इन्हीं के शेड्स ठीक रहेंगे। ब्लैक और पर्पल को आप अवॉइड करें। छः मूलांक वालों के नंबर होंगे, आपके नंबर में ये नंबर ज़रूर आने चाहिए, चार डिजिट में ये नंबर आए three, six, nine, twelve, twenty one, twenty four और फोर्टी फाइव, तो बहुत अच्छा रहेगा। अभी मैंने मूलांक छः तक की जानकारी दी है, लेकिन सात, आठ, नौ मूलांक बाकी हैं, इसके बारे में आगे इसी शो पे बताऊंगी। अभी एक और ख़ास बात, आज का दूसरा महा उपाय क्या है अब ये जान लीजिए। मेरे कई दर्शक ऐसे हैं जो अपने बेटे या बेटी के लिए रिश्ता ढूंढ रहे हैं। उन्हें कई सारे रिश्ते मिलते हैं, लेकिन फिर भी उनके मन के जो भा जाए ऐसा रिश्ता उन्हें अभी तक नहीं मिला। ऐसे में आप क्या करें? अगर आप भी चाहते हैं मनचाहा रिश्ता आपके बच्चे को मिले या आपको खुद को मिले, तो शुक्ल पक्ष के पहले थर्सडे को पांच तरह की आप मिठाई के साथ में दो छोटी इलायची, देसी घी के दो दिए, साथ में केले की पेड़ की जड़ को जल अर्पित कर चढ़ाकर आप इसे रेगुलर तीन थर्सडे तक करें, आपको आपका मनचाहा रिश्ता मिल जाएगा। आखिरी के मूलांक वाले इंतज़ार कर रहे हैं, उनकी कार और उनकी बाइक का कलर कौन सा होना चाहिए, चलिए आपको ये बता देते हैं। आइए अब हम मूलांक सात की बात करते हैं। मूलांक सात के लिए आपका डेट ऑफ बर्थ होना चाहिए सेवन्थ, आपका डेट ऑफ बर्थ होना चाहिए सिक्सटीन्थ या होना चाहिए twenty fifth of any month. आपके लिए green, greenish tone, yellowish tone, white, इनसे मिलते जुलते कलर शेड्स आपके लिए अच्छे रहेंगे। अगर हम गाड़ी के नंबर की बात करें तो गाड़ी के नंबर में आपके जो डिजिट्स होने चाहिए वो होने चाहिए two, four, eleven, forty one, twenty two, twenty nine, thirty one. तो ये बहुत अच्छे साइंस हैं आपके फ्यूचर के लिए। अब मूलांक आठ की बात करते हैं। मूलांक आठ के लिए डेट ऑफ बर्थ होगी एट्थ, डेट ऑफ बर्थ होगी सेवनटीन्थ या डेट ऑफ बर्थ होगी twenty six of any month. आपके लिए dark grey, black, dark green, purplish, navy blue colours बहुत अच्छे रहेंगे। आपकी गाड़ी के नंबर में फोर, एट और नाइन को छोड़कर कोई भी नंबर हो सकता है। फिर भी आप वन, टेन, नाइनटीन, ट्वेंटी एट अगर अपने कार के चार डिजिट में ले लेते हैं तो बहुत अच्छा है। अब हम मूलांक नौ की बात करेंगे। मूलांक नौ के लिए डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए नाइन्थ, एटीन्थ या twenty seventh of any month. आपके लिए रेड्स के टोन, पिंक्स के टोन, सिल्वरिश के टोन्स इस्तेमाल करने अच्छे रहेंगे। आपके गाड़ी के नंबर में जो डिजिट्स आने चाहिए वो होने चाहिए three, six, nine, twelve, fifteen, twenty four या ट्वेंटी वन, तो बहुत अच्छा रहेगा आपके लिए। एक बात आपको ज़रूर बताना चाहती हूँ, आप कुछ भी कर लें लेकिन अगर आप ट्रैफिक रूल्स नहीं मानते हैं तो कभी भी एक्सीडेंट हो सकता है। आप शराब पीकर कभी भी गाड़ी ना चलाएं और हमेशा ट्रैफिक रूल्स को फॉलो कीजिए। आपको अनहोनी से अपने आप प्रोटेक्शन मिलती जाएगी, आपकी अनहोनी टल जाएगी। बाकी जानकारी तो मैं आपको दे ही रही हूँ।
आज का तीसरा महा उपाय क्या है, अब मैं आपको ये बताती हूँ। आपकी बेटी को देखने लड़के वाले बार बार आते हैं, लेकिन कहीं भी रिश्ते की बात नहीं बनती है, नहीं ठहरती है, टूट जाती है। मतलब बार बार रिश्ता देख रहे हैं पर बात नहीं बन रही है। ऐसे में पुराना खुला ताला बगैर चाबी का लड़की के पूरे शरीर के ऊपर से एंटी क्लॉकवाइज सिक्स बार घुमाकर उस ताले को चुपचाप चौराहे पर रखाएं और पीछे मुड़ कर ना देखें। ऐसा शुक्ल पक्ष के हर बृहस्पतिवार को कम से कम तीन थर्सडेज करें, जल्दी ही शादी हो जाएगी। ये उपाय आपको थर्सडे को रात में करना है। आपको शायद मालूम ही नहीं होगा, लेकिन आपकी पार्किंग की दिशा भी बहुत काम की होती है। पार्किंग अगर सही दिशा में हुई तो सड़क पर होने वाली अनहोनी को टाला जा सकता है। आपको पार्किंग का वास्तु बताने जा रही हूँ। दक्षिण पूर्व दिशा में अपनी कार को पार्क करने की वजह से अनहोनी हो सकती है। दक्षिण पूर्व को आग का क्षेत्र माना जाता है। संतुलन की स्थिति ना हो तो आग एक रक्षक की भूमिका निभाती है। मतलब अगर बैलेंस दो तो रक्षक है, लेकिन अगर असंतुलित हो जाए ऐसी सिचुएशन में दुर्घटना का कारण बन जाती है। आपकी कार ब्लू या सिल्वर या सिल्वर ब्लू या ब्लैक कलर की है तो आपको साउथ ईस्ट में कार पार्किंग से बचना चाहिए और आपके पास कोई दूसरी ऑल्टरनेटिव ना हो तो आपको दीवारों पर ग्रीन शेड का पेंट करा लेना चाहिए या कुछ हरे पौधे रखने चाहिए। जब भी आप अपनी कार को अपने घर के पूर्व दक्षिण पूर्व में पार्क करते हैं तो चिंता की दिशा तो वैसे ही हो जाती है। कार के लिए अनचाही अनहोनी का डर आपको बना रहता है और वजह भी बन जाती है। ऐसे में पार्किंग को लेकर पड़ोसियों से झगड़े भी मोल लेने पड़ते हैं। इसी तरह डिप्रेशन और ख़राब मूड की दिशा यानी कि वेस्ट नॉर्थ वेस्ट में कार पार्किंग से आपको बचना चाहिए। ये तो कार के लिए खराबी और महंगी मेंटेनेंस के कारण बन जाते हैं। बेशक रंग से, लाइट से, पौधों से, मेटल से इजी वास्तु टिप्स को फॉलो कर कर हम इन प्रॉब्लम्स को बिना किसी तोड़फोड़ के भी ठीक कर सकते हैं। गलत दिशा में कार पार्किंग की वजह से कभी-कभी चोरी का डर भी होता है, इसीलिए सही दिशा में पार्किंग करें। एक्सीडेंट्स पर हम और बात करेंगे, इससे पहले आपको कुछ ज़रूरी दिखाते हैं।
ज्वेलरी का शौक हर लड़की को होता है और जब शॉपिंग की बात आती है तब हर कोई एक्साइटेड होता है और ऐसे ही ज्वेलरी शॉपिंग के लिए एक्साइटेड एक सेलिब्रिटी हमारे साथ इस वक्त मौजूद है जो है शिवानी चक्रवर्ती। हेलो, शॉपिंग के लिए आ गए तो शुरुआत करें?
हेलो, बिल्कुल। सोच रही हूँ कि हर कुछ जो, अ, कुछ इनका न्यू कलेक्शन है जो भी है हम ट्राई करते हैं। ओके, So I came to know something about this.
तो कड़ा से स्टार्ट करें।
Uh, इसका नाम है गुलाब तोड़। इंटरेस्टिंग ना, नाम तो बहुत अच्छा है। <laughs> मतलब कि, uh, the reason behind कि यहाँ पे एक फ्लावर बना हुआ है एकदम सेंटर में, और इसमें एक पैच दिया हुआ है जिसको खोल के हम इसको पहनते हैं। यस, पहन सकते हैं। लाइक इट्स, हाँ, इट्स लाइक दिस, और बहुत सुंदर है। और इसके जो छोटे छोटे आप वर्क देख रहे हैं, वेरी डेलिकेट, पर बहुत सुंदर है। बहुत हैवी भी नहीं है और बहुत पतला सा भी नहीं है, बहुत अच्छा है। I am liking it.
अगर थोड़ा सा गुलाबो आप गा
गुलाबो जरा इत्र क्या है गिरा दो। तो मैं यही बोलूँगी कि गुलाबोज, जितनी भी गुलाबोज हैं गांव में शहर में, सब ऐसी गुलाब तोड़ चीज़ पहने और टिप टाप लगे गजवा वाली की तरह। सुंदर सुंदर सा कड़ा, जिसको बोलते हैं एंटीक गोट। यस, इसका नाम है antique goat. I think because of this antiqueness उसका जो है, उसकी वजह से इसका नाम एंटीक गोट है। एंड uh, इसमें भी नक्काशी है, उसमें uh, थोड़े उठे हुए थे और इसमें सारी एम्बेडेड टाइप की है। देखिए आप लोग देख सकते हैं, दिस इज कुंदन। और uh, एक खास बात इसकी, ये बहुत अच्छा क्यों लग रहा है पता है, क्योंकि पूरा गोल्ड है और एक, एक कुंदन उसमें डाल दिया है ना, तो थोड़ा सा एक उठ के आ रहा है वो। यस,
कंगन लेके आप थोड़ा सा फ्लॉन्ट करिए, तो कंगन के ऊपर कोई गाना याद आ रहा है?
चूड़ी नहीं ये मेरा दिल है, देखो देखो टूटे ना, चूड़ी नहीं ये मेरा।
तो अभी हम थोड़ा सा देखेंगे ब्राइडल ज्वेलरी।
ऐसा है कि हम भी जो सास है ना, वो हमको मतलब उतना पहनने नहीं देती हैं, जो भी रहता है वो भी ले लेती हैं। तो अब अब मौका मिला है हमको, हमारी पूजा बहन ने मौका दिया है, तो कहीं नहीं यहीं से हम थोड़ा पहन पहन के देख लेते हैं। देख सकते हैं कि पहनने के बाद एक ग्लो आ जाता है फेस पे, सच में, विच आई कैन फाइंड. तो I am very happy, thank you, बहुत सुंदर लग रहा है। It's a more, it's a peacock. और कलर भी इसलिए जो इसका ये डार्क सा दिख रहा है, एक्चुअली मोर कलर, जो मोर पंख का कलर है वो ये है। So this is brilliant, I guess मैं ये पसंद कर रही हूँ क्योंकि हम्म, बिकॉज, uh, ये थोड़ा सा मुझे, uh, अलग लग रहा है। दूसरे भी काफ़ी अलग है, बट ये सिंपल भी है और, uh, सोबर भी है, बहुत ज़्यादा गॉडी भी नहीं है और, uh, नॉर्मल ओकेशन में और इसमें भी पहन के हम जा सकते हैं। नौ लखा मंगा दे रे ओ सैया दीवाने, होर दस कितनी तारीफां चाहिदियां तैनू, इन्ना सवाल करदी है मैनू सुनदा नहीं, होर दस कितना तारीफां चाहिदियां तैनू, होर दस कितनी जुलरियां चाहिदियां तैनू।
आइए बात करते हैं आज के चौथे महा उपाय की। शादी ब्याह बहुत बड़ी बात है। कई बार रिश्ता जो है ये पक्का हो जाता है, लेकिन फिर भी किसी ना किसी कारण से शादी की डेट आगे ही बढ़ती रहती है। इसका मतलब रिश्ता मिल गया लेकिन शादी नहीं हो रही। ऐसे में पीपल के पेड़ की जड़ में लगातार 43 डेज तक जल डालने और दीपक जलाने से शादी की डेट जल्दी ही फिक्स हो जाएगी। लेकिन ध्यान रहे, संडे को और ग्रहण के दिन आपको जल नहीं चढ़ाना है। एस्ट्रो स्पेशल को जानने का वक्त आ गया है।
क्योंकि आज कार की बात हो रही है तो एस्ट्रो स्पेशल में भी आपको कार से जुड़ी टिप ही बताऊंगी। अपनी गाड़ी में अपने मूलांक के हिसाब से आपको मैंने कलर्स बता दिए, आपको नंबर्स बता दिए, लेकिन एक और बात, अपने ईष्ट की तस्वीर अपनी गाड़ी में ज़रूर लगाएं। अगर आप गाड़ी में नॉनवेज और शराब पीते या खाते हैं तो ये गलत बात है। ऐसे में भगवान की फ़ोटो ना हो तो अच्छा रहेगा। अगर नहीं खाते हैं तो अपनी गाड़ी में भगवान की छोटी सी तस्वीर ज़रूर लगाएं। बाई चांस आप गाड़ी में बैठकर नॉनवेज वगैरह खाते हैं तो चांदी का एक सिक्का पीले कपड़े में बांध के अपने डैशबोर्ड में रख देने से भी प्रोटेक्शन होता है। फेसबुक पर हमारी एक व्यूअर राखी भट्ट ने अपनी प्रॉब्लम हमारे साथ शेयर की है। बहुत समय से उनकी सेविंग्स नहीं हो पा रही है, उसके उपाय जानना चाहती हैं। एक छोटा सा कैश बॉक्स लेकर घर के वेस्ट में रख दीजिए या अपने बेडरूम के वेस्ट में रख दीजिए, उसके ऊपर माँ लक्ष्मी की फ़ोटो लगा दीजिए, आपकी सेविंग्स शुरू हो जाएंगी। एंटरटेनमेंट की बात बाद में, ज़रा आपके कल को सुधारते हैं। क्या करना है कल आपको अपनी राशि के हिसाब से जानिए। सबसे पहले मेष राशि के लोग। मेष राशि के लोग, आप शांत मन से काम करें, आपको फायदा होगा। लक साथ दे रहा है आपका 62%। वृषभ राशि के लोग, शाम को हनुमान मंदिर जरूर जाइए, किस्मत साथ दे रही है आपका 72%। मिथुन राशि के लोग, अपनी बहन से बिल्कुल भी झगड़ा ना करें, लक साथ दे रहा है आपका 58%। कर्क राशि के लोग, सुबह उठते ही नींबू पानी पीजिए, किस्मत साथ दे रही है आपका 60%। सिंह राशि के लोग, बेड पर आप नीली चादर बिछाइए, लक सपोर्ट कर रहा है आपको 63%। कन्या राशि के लोग, आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करें, लक सपोर्ट कर रहा है आपको 70%। तुला राशि के लोग, शाम को घर में कपूर जलाइए, भाग्य साथ दे रहा है आपका 68%। वृश्चिक राशि के लोग, गरीबों को तेल दान कीजिए, लक सपोर्ट कर रहा है आपको 65%। धनु राशि के लोग, मिश्री मिला हुआ पानी पीजिए, किस्मत साथ दे रही है आपका 64%। मकर राशि के लोग, आपको ध्यान देना है कि बिजली के सामान को नहीं छेड़ें, किस्मत साथ दे रही है आपका 54%। कुंभ राशि के लोग, दोस्तों से सलाह लीजिए, कल आपको अच्छी सलाह मिलेगी, लक सपोर्ट कर रहा है 66%। और मीन राशि के लोग, कल सुबह लेमन टी पीजिए, किस्मत साथ दे रही है आपका 60%। शो के सबसे आखिर में चलिए आपको आज का आखिरी यानी कि पांचवा महा उपाय क्या है ये बताती हूँ। शादी के संयोग नहीं बन रहे हैं, जब किसी दूसरी लड़की की शादी में जाएं और अगर वहाँ पर उस लड़की को मेहंदी लग रही हो तो कुंवारी लड़की थोड़ी सी मेहंदी उस कन्या के हाथ से लगवा ले, उसकी शादी का रास्ता भी खुल जाएगा। अभी मैं चलती हूँ, अपना ख्याल रखिए। Bye bye, take care.